Hello friends, आज यह Vivo ने Vivo V29 शीरीज लॉंच किये तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo V29 स्मार्टपॉन के बारे में जो कि आपको दो वेजियन में देखने को मिलता है 8GB प्लस 120GB जो कि आपको 33,000 रुपे में देखने को मिलता है क्योंकि यहां पर आपको extra exchange bonus भी दिया जा रहा है साथ instant discount भी देखने को मिल रहा है तो उसके साथ आप इस smartphone को लगबग 21,000 रुपे में purchase कर सकते हो और उससे सबसे में बोलूँगा कि यहां पर आपको एक सांदार smartphone देखने को मिल जाता है सबसे पहले अगर बात करें डिजाइन की तो जैसा कि वीओ के वी सीरीज में आपको देखने को मिलता है कि बहुत अच्छी डिजाइन दी होती है कुछ SI यहां पर दिया गया है इस बार यहां पर आपको 3D particle डिजाइन देखने को मिलता है साथ ही color changing design तो दिया गया है और बेक साइड में आपको class का बेक देखने को मिल जाता है फरन डिजाइन के अगर बात के तो इस smartphone में आपको center console design दिया गया है साथ ही 6.78 inch का 1.5K resolution वाला 3D count AMOLED display दिया गया है जो कि 120Hz के refresh rate के साथ आता है और HDR10 Plus का certification भी आपको देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको 1300 nits की brightness का support भी दिया गया है तो यहाँ पर आपको latest और copy trendy display दिया गया है साथ यहाँ पर brighter display भी देखने को मिल जाता है performance के अगर बात करें तो इस smartphone में Sanevragan 770 8G processor दिया गया है जो कि एक कापी अच्छा mid-range processor है और इसका अंतुत square आपको लगबग 5,50,000 से अबव देखने को मिलता है और इस smartphone में आपको liquid cooling का function भी दिया गया है तो यहाँ पर आपको processor तो अच्छा देखने को मिलता है यह साथ ही out of the box Android 13 और front touch OS 13 दिया गया है साथ ही 8GB के virtual RAM का support भी दिया गया है तो मैं अगर overall performance की बात कहूं तो यहाँ पर आपको कापी अच्छी performance इस smartphone के साथ देखने को मिल जाती है camera के अगर बात करें जो कि Vivo की V series का सबसे बड़ा highlight होता है तो आपको यहाँ पर rear side में triple camera setup दिया गया है और इस smartphone के main sensor में आपको OS का support देखने को मिल जाता है बात करें front sensor की तो यहाँ पर एक कापी अच्छा 50 Megapixel का Eye Autopocus वाला front camera इस smartphone में देखने को मिल जाता है तो इस price range में आने वाला एक मातरेसा smartphone है जिसमें आपको front में भी 50 Megapixel का sensor देखने को मिल रहा है साथ इस smartphone के साथ 4K वीडियो भी रिकोर्ड कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर बोलूँगा कि आपको एक अच्छा camera setup और यह दोन्नों में देखने को मिल जाता है इस smartphone के साथ में बेटरी और चार्जिंग के अगर बात के तो इस smartphone में आपको 4680 mAh की बेटरी दी गई है साथ ही 80V की fast charging का support दिया गया है जो के इस smartphone की 50% बेटरी मातर 18 मिट में चार्ज कर देता है तो यहाँ पर आपको एक अच्छी बेटरी साथ ही अच्छा fast charger दिया गया है connectivity और sensors की अगर बात के तो यहाँ पर आपको लगबग सारे की सारे sensors देखने को मिल जाते है साथ ही in display fingerprint sensor भी दिया गया है और इस smartphone में आपको 8 5G के बेंड का support दिया गया है लेकिन यहाँ पर आपको Wi-Fi 5 का support देखने को मिलता है क्योंकि जो processor है थोड़ा पुराना है इसी वज़े से आपको यहाँ पर Wi-Fi 5 का support देखने को मिलता है साथ ही Bluetooth 5.2 का support भी दिया गया तो मैं यहाँ पर बोलूँगा कि आपको connectivity भी ठीक ठाक दिग गही है तो finally बात करूं conclusion की तो यहाँ पर आपको इस smartphone में 3 color variant देखने को मिलते है Space Black, Majestic Red और Himalayan Blue जो की देखने में काफी अच्छे लगते है इस smartphone में आपको काफी अच्छा design display दिया गया है साथ ही यहाँ पर performance भी आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी और यहाँ पर जो main चीज होती है वियो के वी series की वह है camera वह भी यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाता है तो one of the best smartphone होगा क्योंकि इसमें सारी की सारी चीज़े अच्छी दिगए और जो अभी sale है दी पाउली की big billion day sale उसमें आपको यह smartphone काफी सस्ता देखने को मिल रहा है तो अब आप comment करके बताएए कि आपको यह वाला smartphone केसा लगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए साथ ही मारे चैनल को subscribe भी कीजिए